सूफी रंग 786 चैनल में आप सभी दोस्तों का हार दिख स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें ख्वाजा पीजी को क्यों मानना चाहिए ख्वाजा पीजी से हमें क्या मिल सकता है सो आप सभी से बिंती है इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और इस चैनल को भी जरूर सबस्क्राइब करें प्यारे दोस्तों हजरते ख्वाजा मुएनू दिन हसन चिस्ती जिनको हम ख्वाजा गरीव नवाज भी बोलते हैं ख्वाजा पीर भी बोलते हैं जे आज की वीडियो का रेफरनस है सीवत खवाजा गरीव नौज प्यारे दोस्तों खवाजा गरीव नौज अपने मुर्शद से शर्फ वैठ हांसल करने के बाद और कई बार अपने पीरो मुर्शद के साथ और कई बार उनके इलाबा भी हर्मान ने ताइवत की जियारत के लिए जाते थे लेकिन जब 583 हिजरी में मक्का ए मौजमा में पहुंचे एक दिनाब सरकार हर्मे काबा में बैठे अपने इबादत में मशगूल थे तो गैव से एक आवाज आई के हम तुमसे खुश हैं हमने आपको बख्ष दिया है आप जो चाहे मांग लें हम आपको अता करेंगे जैस सुनकर हजरत एक वाज़ा गरीब नवाज जी ने अरजि किया कि आए मेरे खुदावंद आप के आप मुएनु दिन के मुरीदों को बख्ष दें उनके मुरीदों के मुरीदों को और गहां उनके मुरीदों के मुरीदों को भी बख्ष दें जैस सुनकर इरिशाद हुआ कि आप मुएनु दिन आप मेरी बलकियत हो कि आपके जो मुरीद है बे क्यामत के दिन बक्षे जाएंगे प्यारे दोस्तों कहने का मतलब है कि जब हजरते खुआजा मौयनुदिन हसन चेश्ती काबा में हकता अला की वादत कर रहे थे तो उनको एक देबी अवाज आई कि आए मौयनुदिन हमने आपको वक्ष दिया है आप हमारे प्यारे हो तो अब आप जो भी चाहो हमसे मांग लो तो खुआजा पीर जी ने फरमाया कि आए मेरे खुदाबंद आप मुझे और मेरे मानने वालों को वक्ष दे हजरत खुआजा साहिब ने अपने लिए कुछ नहीं मांगा अपने मरीदों के लिए मांगा अपने आश्कों के लिए मांगा अपने मानने वालों के लिए मांगा हजरत खुआजा साहिब ने पूरी दुनिया की भलाई मांगी थी और अपने मुरीदों का भला मांगा था यह कितनी बड़ी बात है कि खुद अल्ला ताला ने हधरत एक वाजा मुयनुदीन जी से कहा था कि ऐ मुयनुदीन मैंने तुझे और तेरे मानने वालों को हशर के दिन के लिए बक्ष दिया है तेरे मानने वालों को कोई भी दोजग का दुख नहीं भोगना पड़ेगा उन्हें कोई भी दिक्त नहीं होगी और तेरे मानने वालों को हर तरह की बरकत खुशी और सुख नसीब होगा सो प्यारे दोस्तो इसलिए हमें ख्वाजा पीज जी को माना चाहिए जिन्हों ने अपने मरीदों के लिए पूरी दुनिया के लिए भला ही मांगा है और आज तक बै अपने मरीदों की हर मराद को पूरे करते आए हैं और आगे भी करेंगे इंचालला आप सब की भी हर मराद पूरी होगी आप सभी की दुखों को दूर करें तकलीफों को दूर करें और आपको हर खुशी से नवाजें हमारी यही कामना है पीर बाबा की और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जुरूर सबस्क्राइब करें